हेलो फ्रेंड्स, यदि आप छोटे व्यवसायी हैं, स्ट्रीट वेंडर हैं, चाय वाले हैं, सब्जी वाले हैं या फिर फेरी वाले हैं और आपको loan की आवश्यकता है, या फिर आप किसी कृषि व्यवसाय से जुड़े हुए हैं और आपको छोटे loan की ज़रूरत है और आप चाहते हैं कि बिना कम से कम डॉक्यूमेंट पर, बिना किसी चक्कर लगाए हुए, बिना किसी पैरवी के, बिना घूस के आपको loan का अमाउंट तुरंत आपके खाते में आ जाए, तब यह वीडियो आपके लिए है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सिर्फ इसी पोर्टल पर, इसी चैनल पर आपको मिलेगा आपकी काम की जानकारी के बहुत सारे वीडियोस। जी हाँ दोस्तों, अगर आप छोटे व्यवसायी हैं और आपको अचानक से अपने व्यवसाय के लिए या फिर व्यवसाय में वृद्धि के लिए या फिर नया व्यवसाय करने के लिए loan की आवश्यकता पड़ गई है और आप सोच रहे हैं कि अगर मैं loan के चक्कर में पड़ूंगा तो बैंक वाले पचास तरह का डॉक्यूमेंट मांगेंगे, अलग-अलग प्रोसेसिंग फ़ी मांगेंगे, दस तरह का गारंटर खोजेंगे, इतने चक्कर लगाने के बाद मुझे मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इसका भी बहुत कंफ्यूजन रहता, बहुत डर बना रहता है। तो दोस्तों, आज मैं जिस स्कीम की बात करने जा रहा हूं, यह भारत सरकार की स्कीम है। यह प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा लॉन्च की गई गरीबों के लिए, स्ट्रीट वेंडरों के लिए, कृषि व्यवसायियों के लिए शुरू की गई loan की, ऋण की योजना है। जी हाँ दोस्तों, इस योजना का नाम है जन समर्थ ऋण योजना। अगर आप दस हजार से लेकर पचास हजार तक का loan आपको चाहिए, मतलब छोटा loan, और बिना किसी डॉक्यूमेंट के, सिर्फ आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए और आधार से लिंक बैंक खाता होना चाहिए। बाकी किसी भी तरह का कोई डॉक्यूमेंट आपसे नहीं मांगा जाएगा, कोई गारंटर नहीं मांगा जाएगा और किसी भी तरह का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। आपकी जो loan का रिक्वायरमेंट दस हज़ार से लेके पचास हज़ार रुपये तक का है, तब आप इस वीडियो को देखिए, सेव कर लिए, कर लीजिए और भारत सरकार के इस स्कीम का फ़ायदा उठाइए।
दोस्तों, मैं स्क्रीन पर वेबसाइट को चला दूंगा और मैं अभी लाइव आपको लाइव दिखाने वाला हूं कि किस तरह से आप वेबसाइट पर जाकर अपना लोन का अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही शॉर्ट तरीका है, बहुत ही आसान तरीका है, बहुत कम पढ़े लिखे लोग भी इसको कर सकते हैं। हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है, दूसरे क्षेत्रीय भाषाओं में भी ये दिया गया है। मैं सारा दिखाऊंगा कि आप किस भाषा में कीजिए, बहुत ही आसान है। मैं लाइव आपको दिखाने जा रहा हूँ। अगर आपको जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट है वो सिर्फ आपके पास एक आधार कार्ड होना चाहिए, आधार से बैंक मतलब रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होना चाहिए जो आधार से लिंक हो। इसके अलावा एक आधार से लिंक खाता होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अगर इतना आपके पास है तब आप लोन की अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, यह जो योजना है यह 12 तरह के योजनाओं में लागू है और पाँच पाँच श्रेणियों में इस तरह के लोन दिए जाते हैं। जैसे कृषि के लिए है, छोटे व्यवसाय, स्ट्रीट वेंडर हैं, हथकरघा वाले हैं, इन सबों के लिए ये योजना है। तो दोस्तों, अब मैं देर नहीं करूंगा और आपको अब लाइव डेमो दिखाता हूं कि आप किस तरह से लोन की अप्लाई कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।
हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें गूगल में जाकर www.jansamarth.in type करना है। अगर हमको ये भी नहीं टाइप करना है तो सिर्फ हम Jan Samarth J A N S A M A R T H Jansamarth type करेंगे, तब सबसे पहले ऊपर में एक लिंक खुलेगा जिसमें जिसका वेबसाइट लिंक है W W W dot J A N S A M A R T H dot in, W W dot Jansamarth dot in है। जब हम इस पर सबसे पहले वाला पर क्लिक करेंगे तो देखिए क्या खुलता है। क्लिक किए तो देखिए खुला। इसमें क्या है, हमारा सबसे ऊपर जो खुलता है इसमें भाषा सेलेक्ट करना है। इंग्लिश है, हिंदी है, गुजराती है, मराठी और बहुत सारा छः सात भाषा है। तो इसमें हम लोग हिंदी सेलेक्ट कर लेते हैं। हिंदी सेलेक्ट करेंगे तो एक इसमें नोटिस आएगा लिखा हुआ, जिसमें ये लिखा हुआ है कि आवेदक कृपया ध्यान दें, जन समर्थ पोर्टल अपने आवेदकों से किसी भी तरह के लिए भुगतान के लिए नहीं कहता है। अर्थात इसका कहना है कि जो यह भारत सरकार का पोर्टल है, यह किसी भी प्रकार का कोई भी भुगतान आवेदक से नहीं लेगा। इसलिए यह सलाह दी जाती है कि किसी भी तरह का कोई भुगतान ना किया जाए और किसी भी तरह के कॉल, एसएमएस, ईमेल और जनसमर्थ डॉट इन जैसी दिखने वाली और समय से पहले स्वीकृति दिलाने वाले भुगतान की मांग करने वाले घोटालेबाज और फर्जी वेबसाइट से सावधान रहें।
इसके अलावा किसी भी ऐसे क्यूआर कोड को स्कैन ना करें या किसी अन्य लिंक का इस्तेमाल ना करें जो आपके खाते में पैसे का भुगतान करने का दावा करता हो। मतलब कहना है कि अगर आप इस जन समर्थ वेबसाइट पर आते हैं तब आपसे किसी भी तरह का कोई भी भुगतान नहीं लिया जाएगा, यह फ्री ऑफ कॉस्ट है। अब हम लोग आते हैं कि इस पर क्या लिखा हुआ है। इसमें लिखा हुआ है कि क्रेडिट लिंक्ड सरकारी योजना के लिए राष्ट्रीय पोर्टल, यह भारत सरकार का राष्ट्रीय पोर्टल है जिसके द्वारा आप लोन ले सकते हैं। इसमें 12 तरह की योजनाओं के लिए लोन दिया जाता है तथा लोन की जो श्रेणियां हैं वो 5 तरह की श्रेणियां हैं। और जो प्लेटफॉर्म है, मतलब जहां जहां से आपको लोन मिल सकता है वह 200 प्लस प्लेटफॉर्म है। तो आइए अब हम लोग देखते हैं नीचे कि कौन कौन सा ऑप्शन है। यहाँ लिखा हुआ कि आप क्या ढूंढ रहे हैं। इसमें सबसे पहले है शिक्षा ऋण। अगर आपको एजुकेशन लोन लेना है तब आप एजुकेशन लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, पात्रता की जांच करें लिखा हुआ है। कृषि लोन लेना है किसान क्रेडिट कार्ड पर, तब आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कृषि आधारित संरचना, मतलब अगर एग्रीकल्चर बिजनेस से संबंधित कोई बिजनेस करना चाहते हैं, जैसे कटाई उपरांत प्रबंधन और कृषि परामर्श के लिए पैसा, कृषि संरचना बनाना है, कोई क्लिनिक खोलना है या फिर छोटा मोटा कृषि से संबंधित कोई व्यापार करना है तो उसके लिए आप इससे लोन ले सकते हैं। चौथा है कि व्यावसायिक गतिविधि ऋण, अगर आपको कोई बिजनेस करना है, व्यवसाय करना है तो उसके लिए आप ले सकते हैं। इसके अलावा है आजीविका ऋण, जिसमें है कि व्यक्तियों और स्वयं सहायता समूह मतलब एसएचजी के लिए जो ऋण होता है उसके लिए है। ग्रामीण और शहरी गरीबों को दोनों के लिए आजीविका के अवसरों को बढ़ाना, इसमें भी रोजगार से संबंधित आप ले सकते हैं। आइए हम लोग देखते हैं इसमें व्यावसायिक गतिविधि ऋण के लिए इसमें क्या दिया हुआ है कि नया व्यवसाय स्थापित करने या मौजूदा व्यवसाय का विस्तार करने के लिए ऋण देने की सुविधा है। लिंग, सामाजिक श्रेणी और व्यवसाय के प्रकार के आधार पर योजना का लाभ का पात्रता का जांच इसमें होता है। आइए इसको हम लोग क्लिक करते हैं, पात्रता की जांच करें। इसमें जो लिखा हुआ है व्यावसायिक गतिविधि ऋण योजना, इसमें है नया व्यवसाय स्थापित करने या मौजूदा व्यवसाय का विस्तार करने के लिए आपको ऋण मिलेगा। लिंग, सामाजिक श्रेणी, व्यवसाय के प्रकार के आधार पर योजना का लाभ मिलेगा। अब नीचे लिखा हुआ आइए आपकी योग्यता की जांच करें। इसमें दिया है एक उपयुक्त विकल्प का मतलब इसमें चार तरह के विकल्प है, उसमें से आपको एक विकल्प चुन चुनना है। जैसे कि हथकरघा बुनकर के लिए, अगर आप बुनकर है, बुनकर के लिए लोन लोन लेना है तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं।
मैनुअल सफाई कर्मी, अगर आप सफाई कर्मी कर्मी हैं उसके लिए लोन लेना चाहते हैं तो उसके लिए कर सकते हैं। तीसरा है सड़क विक्रेता फेरी वालों के लिए ऋण। अगर आप स्ट्रीट वेंडर है, सड़क के किनारे चाय दुकान फेरी वाले हैं, फुचका वाला है, खोमचा वाला है, कुछ भी मतलब फेरी वाले हैं या फिर स्ट्रीट वेंडर चाहे साइकिल से घूम घूम कर कुछ छोटा मोटा व्यवसाय करते हैं, कपड़ा बेचते हैं, उसके लिए आप ले सकते हैं। या चौथा नंबर में है अन्य व्यवसाय के लिए। इसके अतिरिक्त अगर कोई और छोटा मोटा बिजनेस करना करने वाले हैं तो उसके लिए आप ले सकते हैं। हम लोग इसमें तीसरा सेलेक्ट करते हैं सड़क विक्रेता फेरी वाला के लिए, मतलब स्ट्रीट वेंडर के लिए सेलेक्ट किए। अब देखिए नीचे क्या नया ऑप्शन खुला है, इसमें लिखा हुआ है क्या हम आपके लिए एक बेहतर योजना सुझाने के लिए आपकी सामाजिक श्रेणी को जान सकते हैं। मतलब इसमें पूछ रहा है कि आप किस कैटेगरी में आते हैं, जनरल में है, ओबीसी में है, एससी है, एसटी है, अल्पसंख्यक है या अन्य है। अगर आप जो भी है जिस कैटेगरी से आते हैं आप उसको क्लिक कर लीजिए। आपका लिंग क्या है, पुरुष है, महिला है या अन्य है, उसके हिसाब से आपको इसमें भर लेना है। इसके अलावा इसमें दिया हुआ है कि आपको कितना ऋण चाहिए। देखिए इसमें क्या है कि फर्स्ट में आपको इस पोर्टल पर, जो भारत सरकार का पोर्टल है, इस पोर्टल पर आपको दस हज़ार से लेकर पचास हज़ार तक का ऋण मिलता है। लेकिन पहली बार जब आप ऋण लेने जाते हैं तब आपको फर्स्ट टाइम में दस हज़ार रुपये मिलता है। आइए हम लोग इसमें सेलेक्ट कर लेते हैं। मान लीजिए कि हम मैंने सेलेक्ट किया आम, मतलब जनरल हूँ, पुरुष हूँ, और इसमें अमाउंट मैंने डाला दस हज़ार रुपये का, दस हज़ार डाला। अब आइए पात्रता की गणना करते हैं। अब देखिए इसमें नया एक इंटरफेस खुल गया, उसमें लिखा है आप इसके लिए पात्र हैं व्यावसायिक गतिविधि ऋण नीचे सूचीबद्ध योजना, मतलब जो ऋण देने का टर्म एंड कंडीशन है नीचे लिखा हुआ है। देखिए क्या लिखा हुआ है, आपका जो योजना है, आपने चूंकि हम लोग स्ट्रीट वेंडर का चुने थे तो उसमें लिखा हुआ है प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि योजना, ठीक है, Pm Svanidhi yojana इसको हम लोग बोलते हैं। इसमें पात्र अधिकतम, चूंकि आप पहला बार ऋण ले रहे हैं तो आपको मैं अधिकतम दस हज़ार रुपये मिलेगा। इस पर जो सब्सिडी आपको मिलेगी वो तीन सौ नब्बे रुपये की है। मासिक ईएमआई है वो नौ सौ पचास रुपये है। ईएमआई का जो प्रतिशत है वो चौबीस प्रतिशत के हिसाब से है। मतलब अगर आप दस हज़ार रुपये लेते हैं तब आपको पर महीना नौ सौ पचास रुपये चुकाने होंगे। और ये एक साल की अवधि है, एक साल मतलब बारह महीने में आपको नौ सौ पचास रुपये का किस्त बनेगा, ठीक है। इसके बाद आपको उस पर तीन सौ नब्बे रुपये की सब्सिडी दी जाएगी। नीचे लिखा हुआ अधिकतम ऋण राशि दस हज़ार रुपये है, मतलब फर्स्ट बार अगर आप ले रहे हैं तो रेहड़ी पटरी वालों के लिए डिजिटल लेन देन के प्रति प्रोत्साहन के लिए बारह सौ रुपये तक का लाभार्थ दिया जाएगा। ये मतलब आपको अलग से आपको हो सकता है डिस्काउंट कर दिया जाए बारह सौ रुपया का। तो अगर अगर आप इसमें एलिजिबल हैं, इसको लेना चाहते हैं तो नीचे में आपको दिया हुआ है संपादित करें, एडिट कर सकते हैं, या फिर आवेदन करने के लॉगिन करें। अगर आपको आवेदन करने के लिए लॉगिन करना है तब आप इसको लॉगिन कर सकते हैं। इसमें देखिए आपका क्या कर रहा है, मोबाइल नंबर मांग रहा है, फिर आपका कैप्चा मांग रहा है। कैप्चा को भर के जब क्लिक करके ओटीपी प्राप्त कीजिएगा तब आपका यह प्रोसेस चालू हो जाएगा।